जय श्री कृष्णा। Rajma chawal एक ऐसा सेटिस्फाइंग मील है जो सभी को पसंद आता है। आज मैं डिनर में Rajma masala बना रही हूँ। तो हम 1 कप Rajma लेंगे, इसमें पानी डालकर ना पहले इसे वॉश कर लेते हैं। अब इसमें पानी ऐड करेंगे और 6 घंटे तक या फिर आप इसे रात भर भिगोने के लिए रख दीजिएगा। यहाँ पर मैंने 6 घंटे तक Rajma को फुलाने के लिए रखा हुआ था, तो ये अच्छे से फूल चुके हैं। तो इसे मैं प्रेशर कुकर में डाल रही हूँ। एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची डालेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। पानी डालेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे हमें अच्छे से बंद करना है। तो बस प्रेशर कुकर को चूल्हे पर रखेंगे और 4 सीटी आने तक इसे प्रेशर कुक करना है। 4 सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसमें से जो प्रेशर है ना वो अपने आप रिलीज़ होने के बाद ही हमें ढक्कन को ओपन करना है। Rajma अच्छे से पक गए हैं तो इसे रखते हैं साइड में। यहाँ पर मैंने 3 मध्यम आकार के चॉप किए हुए टमाटर लिए हैं, इसे हम मिक्सी जार में डालते हैं। इसमें 4-5 काजू डालेंगे, 1 इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे, 2 हरी मिर्च डालेंगे इसमें। तो बस इसे हमें अच्छे से बारीक पीस लेना है। तो ये बन गई टमाटर की पेस्ट। इसे रखते हैं एक तरफ। एक कटोरी में हमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, इसमें पानी डालेंगे और ना मसालों को अच्छे से भिगोएंगे। इसे मसालों का जो जायका है ना वो बरकरार रहता है और जब हम इसे पकाते हैं ना तो मसाले बिल्कुल जलते नहीं हैं। अब कढ़ाई में मैं 2 चम्मच तेल डाल रही हूँ। इसमें आप घी का भी प्रयोग कर सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, 2 सूखी लाल मिर्च और 2 हरी इलायची डाल रही हूँ, 1 तेज पत्ता डालेंगे, 1/8 टीस्पून हींग पाउडर। मसालों का जो हमने मिक्सचर बनाया था ना वो अब इसमें ऐड करते हैं और चम्मच से इसे चलाते हुए हमें कुछ मिनट के लिए मसालों को अच्छे से पकाना है। अब टमाटर की पेस्ट है वो इसमें ऐड करते हैं और पहले इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे मसालों के साथ। तो जब तक टमाटर का कच्चापन है ना वो नहीं जाता है तब तक हमें ग्रेवी को 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर रखकर पका लेना है। थोड़ी देर के बाद चेक करते हैं तो यहाँ पर मसाला है वो अच्छे से पक गया है। तो अब इसमें ना हम Rajma है वो ऐड करेंगे। इसमें स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसके ऊपर ढक्कन रखते हैं। हमें 10 मिनट के लिए इसे सीमर होने देना है। 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। इसमें पाव चम्मच इतनी कसूरी मेथी पाउडर और 1 बड़ा चम्मच ताज़े धनिया के पत्ते हैं वो डालेंगे। मिक्स करेंगे इसे। यहाँ पर Rajma masala रेडी है तो चूल्हे को कर लेते हैं बंद। और लास्ट में यहाँ पर मैं नींबू का रस है वो डाल रही हूँ। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे स्टर करेंगे और गर्मा-गर्म चावल के साथ Rajma मसाले को एंजॉय करेंगे।